सो फाइनली दोस्तों यहाँ पर अब आपको हीरो की स्प्लेंडर प्लस में कुछ और नए कलर वेरिएंट देखने को मिल सकते हैं, जहाँ पर कुछ नए ग्राफिक्स आ रहे हैं। अब वो कौन से है वो तो आपको यहाँ पर थंबनेल पर और इस वीडियो में दिख गया होगा, लेकिन यहाँ पर हम लोग कुछ और भी चीज़ें बात कर लेते हैं जो कि इस बाइक में अब आपको चेंज होकर के मिलने वाली हैं। वैसे भी इस बाइक में इतनी सारी चीज़ें ऑलरेडी कंपनी ने इंस्टॉल करके रखा हुआ है कि आप उसमें और ज़्यादा कुछ इंस्टॉल करवा सकते नहीं हो कंपनी के थ्रू, लेकिन फिर भी कंपनी ने कोशिश किया है कि इसमें कुछ और चीज़ें भी चेंज की जाएँ। खैर यहाँ पर मैं बात करता हूँ पहले बात तो इस बाइक के स्पेसिफिकेशन के ऊपर। तो यहाँ पर आपको फोर स्ट्रोक का एयर कूल्ड इंजन मिल जाएगा जो कि सिंगल सिलेंडर है, OHC वाला। 97.2 सीसी का इंजन दिया गया है जो कि प्रॉपर 100 सीसी का भी नहीं होता है, लेकिन इसके बावजूद आपको 5.9 किलोवाट की एट आठ हज़ार आर पी एम पर मैक्स पावर मिल जाती है और 8.05 एन एम की टॉर्क मिल जाती है 6000 आर पी एम पर। साथ में यहाँ पर आपका प्रोग्राम्ड फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम मिल जाएगा, यानी कि एफ आई मिल जाएगा। इसी के साथ इसमें कुछ और भी चीज़ें हैं जो कि प्राइस को थोड़ा सा मॉडिफाई कर देगी, यानी प्राइस को थोड़ा सा बढ़ा देगी। मॉडिफाई यहाँ पर नहीं चलता, प्राइस पर हम लोग बाद में आएंगे। यहाँ पर आपको मिल जाता है फ्यूल टैंक की कैपेसिटी जो कि है 9.8 लीटर की। हाइट इस बाइक की है 1052 mm की, यानी एक हज़ार बावन एम एम की। रियर में आपको 5 स्टेप में एडजस्टेबल हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर्स मिल जाते हैं। वेट मल्टीप्लेट वाली क्लच मिल जाएगी। 4 स्पीड का आपको कांस्टेंट मेश गियर बॉक्स मिल जाता है। यार कहीं ना कहीं अभी भी 4 स्पीड का गियर बॉक्स सही नहीं है, मतलब यार 5 तो कम से कम कर ही देना चाहिए, जैसे प्लाटिना में हो चुका था। सस्पेंशन की बात की जाए तो मैंने आपको बता दिया कि रियर में 5 स्टेप में एडजस्टेबल हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर्स मिल जाते हैं, लेकिन फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर्स मिलते हैं जो कि बहुत ही बेसिक से हैं। अब वही मिलता है तो क्या कर सकते हैं। ड्रम वाला वेरिएंट आपको मिलेगा ब्रेकिंग के लिए, यहाँ पर डिस्क वाला फिलहाल अभी तक तो नहीं आ रहा है, लेकिन फ्रंट में आपको 130 एम एम का ड्रम मिल जाता है, रियर में आपको 130 एम एम का ड्रम मिल जाता है, जिसमें आपको IBS system मिल जाएगा, इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम जिसे कहते हैं। यहाँ पर व्हील एंड टायर की बात की जाए तो अस्सी सौ अट्ठारह का टायर फ्रंट में और अस्सी सौ अट्ठारह का टायर रियर में मिलता है, लेकिन ये ट्यूबलेस है। वहीं अगर आप एच एफ डिलक्स पर या फिर एच एफ हंड्रेड पर शायद जाते हो तो इनमें से कोई एक बाइक है जिसमें आपको ट्यूब्ड वाले टायर मिलते हैं, तो ट्यूबलेस टायर होना ज़्यादा बेहतर है ट्यूब टायर से, क्योंकि अगर ट्यूबलेस टायर पंचर होता है तो आप इसे कम से कम चला तो सकते हो, लेकिन ट्यूब टायर अगर आपका पंचर होता है तो वो बस मतलब अगर आपने उसमें चला दिया तो टायर भी गया, रिम भी गया, ट्यूब तो गई ही गई। तो ट्यूबलेस टायर ज़्यादा प्रेफर किया करो। हेडलाइट बहुत ही बेसिक सी है, हेलोजन वाली है, वही 35 वाट वाली हेलोजन की, 12 वोल्ट एसी और डीसी पे चलने वाली। 12 वोल्ट 3 एच की बैटरी मिल जाती है जो कि एम एफ बैटरी होती है, यानी कि ज़्यादा उसमें मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं होती, यानी कि मेंटेनेंस फ्री बैटरी होती है। टेल लाइट आपको 5 वाट की मिल जाएगी 12 वोल्ट पर, जो कि हेलोजन की दी गई है, और जिसके इंडिकेटर हैं वो भी आपको जो है हेलोजन के ही मिलते हैं, जो कि 10 वाट के दिए गए हैं। सो, अब प्राइस की बात की जाए तो यार प्राइस इसमें देखा जाए तो बहुत सारे वेरिएंट है, मतलब इतने सारे वेरिएंट है कि आपको मैं क्या बताऊं। कलर के हिसाब से अगर देखा जाए तो बहुत सारे वेरिएंट है, लेकिन फिर भी इसमें कुछ ऐसे वेरिएंट है जिसमें बहत्तर हज़ार चार सौ बीस रुपये से लेकर के चौहत्तर हज़ार सात सौ दस रुपये तक चली जाती थी अभी तक की जो प्राइसिंग थी, जिसमें आपको कई सारे वेरिएंट, करीब चार वेरिएंट मिल जाते हैं और इन चारों वेरिएंट में भतेरे जो हैं कलर स्कीम मिल जाती है। लेकिन जो ये नया इस कलर स्कीम है इसकी प्राइस थोड़ी सी यार बढ़ कर के आने वाली है, जो कि इसका जो प्राइस है वो आज की डेट में करीब करीब छिहत्तर हज़ार रुपये के आसपास पड़ने वाली है। मैं एक्स शोरूम प्राइस की बात कर रहा हूँ, ऑन रोड प्राइस तो पता नहीं कहाँ चला जाएगा। सो दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो कैसे लगी जल्दी से नीचे कमेंट में बता देना भाई, वीडियो अच्छी लगी है लाइक ज़रूर कर देना। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो यार प्लीज़ ख्याल रखना अपना और अपनी सभी bikes का। Bye bye.